बिहार के पूर्व मुख्य मंत्री जीतन राम मांजी दुआरा भ्रामण समाच के लिए अमर्यादित भाशा का प्रियोग और भगवान श्री राम को कालपनिक बताते हुए दिये गए बयान पर हजारी बाग के पूर्व सांसद ने कड़ी निंदा की है। उन्होंने कहा कि मुख्य मंत्री के गरिमा में पद पर रहने के बाद भी किसी खास समुदाय को टार्गेट कर गाली देना उनके लिए अभध्र भाशा का प्रियोग करना निंदनिये है। इसके बाद एक मांग और रखना चाहता हूँ, पपू देव की जो हत्या हुई है, इसमें CBI चांच का मैं मांग करता हूँ, निती सरकार से। अभिलम, पूलिस पर करवाई और CBI चांच के मांग कर रहा हूँ, और CBI चांच हो, और दूद का दूद और पानी का पानी होँ। मैं यही कहना चाहूंगा, कि पंडित दिन द्याल उपाद ध्याय का सपना था, कि अंतिम पैदान के ब्यक्ति तक हम जाएंगे, और मेरी जब सरकार बनी भारत में, सारे लोग यह अनुमान लगा रहे थे, जो नरेंदर मोधी परधान मंतरी होंगे, तो लाल किस्ट मानी जो है, राष्ट पती बनाए जाएंगे, लेकिन द्याल जी के पिशार को रखते हुए, खार्थिये जनता पादी ने एक दलित को राष्ट पती के गुद्धी पर ले जाकर बैटाया, और यह जीता नराम माजी, प्राम्हन के बलबुते गया से चुनाव जीत के आता ह और यह बिहार का मुकमंत्री बना, इसका दिमाग जो है, संतुलन जो है, खराब हो गया है, यह बराबर सराब पीके, और संसंद्य भासा का अफसब का परियोग करता है, देवी देवताओं पर कुठार गात करता है, ब्राम्हन पर कुठार गात करता है, ब्राम्हन तो एक देश का इसा पुन्जी है कि भगवान जो है बेद के बस में राते हैं और बेद जो है ब्राह्मन के बस में राता है। जाती वाचक सब्दकाव पयोग किया। जो कि इन से हम लोगों की आसा नहीं थी। ये समाज का तोड़ने का काम कर रहे हैं। इसका मैं कड़ी निंदा करता हूँ। उनको सार्व्यनिक लूप से ब्राह्मनों से नहीं नहीं। हिंदु धर्म से माफी मांगना होगा, हर हाल में मांगना होगा। वरना हम लोग बिजेपी से भी बॉक आउट करेंगे।